C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
आठवां पाठ, रुमाल। पृष्ठ संख्या बयालीस से छियालीस तक। अब प्रस्तुत है पाठ, रुमाल। अब प्रस्तुत है पाठ, रुमाल। रि, त के नीचे छोटे उ की मात्रा तु, ऋतु ऋतु। म के नीचे री की मात्रा मृ, ग, मृग मृग। र पर छोटे उ की मात्रा रु, प और या पर बड़े आ की मात्रा या, रुपया रुपया। र पर बड़े उ की मात्रा रू, म पर बड़े आ की मात्रा मा, ल, रू, मा, ल, रुमाल। दो। अब इन वर्णों और शब्दों को पहचानिए और बोलिए। रु
रु
रू, रि,
रू, रि,
पेट कटा श,
पेट कटा श, भ,
भ, मृग,
मृग, रुमाल, ऋतु, रुपया,
रुमाल, ऋतु, रुपया। तीन। अब इन शब्दों को सुनिए और बोलिए। ऋण,
ऋण,
ऋतु,
ऋतु,
ऋषि,
ऋषि,
कृषि,
कृषि,
तृण,
तृण,
मृग, गुरु, कृपा,
मृग, गुरु, कृपा,
रुई,
रुई,
रूप,
रूप,
शुरू, ज़रूर,
शुरू, ज़रूर,
गरुड़,
गरुड़,
पुरुष,
पुरुष,
तरुण,
तरुण,
वरुण,
वरुण,
रुपया, करुणा,
रुपया, करुणा,
डमरू,
डमरू,
कंगारू, गुरुनाथ,
कंगारू, गुरुनाथ,
पुरुराज,
पुरुराज,
मरुभूमि,
मरुभूमि,
जरूरत।
ज़रूरत।
चार। अब इन शब्दों को बार-बार बोलिए।
रुपया रूप।
रुपया रूप।
रुपया रूप।
रुपया रूप।
पतला बदला।
पतला बदला।
पतला बदला।
पतला बदला।
कली गली।
कली गली।
कली गली।
कली गली।
ताप दाब।
ताप दाब।
ताप दाब।
ताप दाब।
टीला ढीला।
टीला ढीला।
टीला ढीला।
टीला ढीला।
बाग भाग।
बाग भाग।
बाग भाग।
बाग भाग।
पाँच। अब इन वर्णों को लिखने का अभ्यास कीजिए। रि, रु रू, रि, रु रू। छ। अब यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। आपको इन चित्रों के नाम लिखने हैं। ये चित्र हैं रुमाल का चित्र, रुपए का चित्र और हिरण का चित्र। आपको इन चित्रों के नाम लिखने हैं। सात। अब मैं आपसे प्रश्न पूछूँगा और आप उनका उत्तर देंगे। जैसे, तुम सुबह कितने बजे उठते हो? सात। अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा और आप उनका उत्तर देंगे। तुम सुबह कितने बजे उठते हो?
मैं सुबह छः बजे उठता हूँ।
क्या तुम सुबह पढ़ते हो?
जी हाँ, मैं प्रतिदिन सुबह पढ़ता हूँ।
तुम्हारी बहन किस कक्षा में पढ़ती है?
मेरी बहन कक्षा छः में पढ़ती है।
तुम बाज़ार किस लिए जाते हो?
मैं बाज़ार कलम खरीदने के लिए जाता हूँ।
राहुल क्यों खुश है?
राहुल मित्रों से मिलकर खुश है।
रंजना घर कब आती है?
रंजना स्कूल की छुट्टी के बाद घर आती है।
रमण कहाँ जाता है?
रमन खेल के मैदान में जाता है।
मौखिक पाठ। एक, अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप इन्हें सुनेंगे। तुम कौन सी कक्षा में पढ़ती हो?
मैं छठी कक्षा में पढ़ती हूँ। पिताजी बैंक में काम करते हैं। मेरी बहन नौ बजे पाठशाला जाती है। आप कौन सा अखबार पढ़ते हैं? दो, अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप इन्हें दोहराएँगे। आप कहाँ रहते हैं?
आप कहाँ रहते हैं?
मैं गांधीनगर में रहता हूँ।
मैं गांधीनगर में रहता हूँ।
यह अखबार नागपुर से निकलता है।
यह अखबार नागपुर से निकलता है।
तुम्हारी माँ क्या करती हैं?
तुम्हारी माँ क्या करती हैं?
वे गणित पढ़ाती हैं।
वे गणित पढ़ाती हैं।
पिताजी रात को कॉफ़ी नहीं पीते।
पिताजी रात को कॉफ़ी नहीं पीते।
वे एक गिलास दूध पीते हैं।
वे एक गिलास दूध पीते हैं।
हम लोग सुबह बाग में टहलते हैं।
हम लोग सुबह बाग में टहलते हैं।
तीन, अब मैं आपसे प्रश्न पूछूँगा और आप उन प्रश्नों का उत्तर देंगे। तुम कैसे पाठशाला आते हो?
मैं साइकिल से आता हूँ।
पिताजी कितने बजे उठते हैं?
वे सुबह पाँच बजे उठते हैं।
क्या तुम सुबह कसरत करते हो?
जी हाँ, मैं रोज़ सुबह कसरत करता हूँ।
रूपा कहाँ रहती है?
रूपा मैसूर में रहती है।
आप शाम को क्या करते हैं?
हम शाम को मैदान में फुटबॉल खेलते हैं।
रोली, तुम सुबह क्या करती हो?
मैं सुबह थोड़ी देर गीत गाती हूँ और वीणा बजाती हूँ।
योग्यता विस्तार। एक, अध्यापक विद्यार्थियों से उनकी दिनचर्या के बारे में कुछ वाक्य बोलने का सुझाव दें, जैसे, मैं सुबह छह बजे उठती हूँ, फिर हाथ मुँह धोती हूँ, आदि।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.